पूप को आवगी ताफ़ां की रानी पूप को आवगी मिली गई दीटी गुछ देदो ना एक तो मैं बैसे ही परिशान हूँ ऊपर से तू भीक मांगने आ गया चल निकाल नहीं आजे दीटी तू तो बैदे ना जो इए देख भाई मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ मैं पहले से ही बहुत परिशान हूँ अब तू मुझक और परिशान मत कर ठीस, तू यहां से चला जा दीटी तुमने में भाई के दिया दीटी मुझे गताओ क्या परिशानी है अरे, मैं तुझे अपनी क्या परेशानी बताउं, तु तो खुद भीक मांगता है, तो तु मेरी क्या परेशानी दूर करेगा दीदी मैं भीक मांगता हूँ, फिर बेहन मनाली में खुछ से दे कना चाहता हूँ चल ठीक है चोटे, अगर तुने मुझे अपनी बहन मान लिया, तो मैंने भी आज से तुझे अपना छोटा भाई मान लिया मैं तुझे अपनी सारी कहानी बताती हूँ, कि मेरे साथ क्या क्या हुआ था भाई, आपना दस करोर रुपया मेरे गासे आ चुका है और अहाँ चोटे, सुकला जी से भी तो बात हुई थी, बीश करोर रुपय होगी, उसका क्या हुआ भाई, वो बीश करोर रुपय है, मैंने गोदा में पहुच बादी है, मुझे ये डर लग रहा है, कहीं छापना लग जाए चोटे, तो टेंशन क्यों ले रहा है, आने वाले एलेक्शन में, सियाम की पदबर मैं स्याम लड़ूंगा, और फिर अपना काला धन सारा साफेद हो जाएगा और हाँ चोटे, जो अपने पास लेडिज मैनेजर है, उसके लिए तो कुछ पता नहीं है, कि अपने पास कितना काला धन है भाईया, उसको हमारे बार में कुछी ने पता है, उसको तो क्वांटे करना पर अपने घर चली आती है अरे चोटे, ये गेट के पास कौन खड़ा है भाईया, ये तो भाईया ये लड़की है, इसने हमारी सारी बाता सुलनी क्या चोटे, चोटे, अगर इस लड़की ने हमारे काले धन के वारे में किसी को बता दिया फिर मैं सीम नहीं मन पाऊँगा, इस से अच्छा यही रहेगा, इस लड़कीों को खतम कर दी ठीक है भाईया पताने का भाग गई, साथ घरी गई हो गई, सीधा घरी जाता हूँ पताने का भाईया ओई बुट्टे, तेरी बेटी कहा है? बाबुजी, मेरी बेटी तो आपके ओपिस में काम करने गई थी, आती होगी बुट्टे, ज्यादा साड़ा मतवन, मुझे पता है, तेरी बेटी घर में, तु मुझे छुपा रहा है नहीं बाबुजी, मैं सच कह रहा हूँ, आप घर में देख सकते हो मैं भी देखता हूँ, तु कहा तक बचेगी मुझे पापा, पापा, यह क्या हो पापे तुम्हें? अरे बहन, यह रोने के समय नहीं है, तु मिहां से भाग जाओ, धन राजी का भाई तुम्हें टून्द तूड़ता हूँ आया था। तुम इहां से भाग जाओ, बरना बो तुम्हें भी मारदेगा। पिलीज तुम यहां से चलिए आओ इन्हें मैं समान लूंगा भाई बस यही मेरी कहानी है तुम मुझे कहां तक खुष रख सकता है और कहां तक खुष देख सकता है उस धन्राज के भाई ने मेरे पिताजी को मार दिया और इसी गुज़े की वज़ा से मैंने तेरे उपर हाथ उठा दिया और मुझे माफ कर देना यह ठीर चुपा आओ तुम्हानात नहीं हो अब तो अब द्ञाश को बरबाति हो अब कर सकते हैं आपते इसे जल्राज कर देना वेजिन द्धनराज के पास पैसा और दोनों हैं और हमारे पास तो कुछ भी नहीं है हम उसे कैसे बरबात कर सकते हैं सुन मेरे भाइ तो समझ क्यों नहीं रहे धन्राज कर सकता है लेकिन छोटे हम धनराज का काला धन मिटाएंगे कैसे सुन मेरे भाई इंकम टैक्स ऑफिसर बढ़ने के लिए हमें बहुत पैसे की जरूत पड़ेगी और उसके लिए बहुत पढ़ाई भी करनी पड़ती है कहां से लाएंगे हम इतना पैसा लाओंगा मेरा प्यारा भाई मैंने तो कवी सपनों में भी नहीं सोचा था कि मुझे भागवान इतना अच्छा भाई देगा मेरे तो नसीवी खुल गए तुझे पाकर दीदी रुको अजोर्टिकर टीपन रहा गया अरे मेरे नन्ने मुन्ने भाईया तु मेरा कितना खयाल रखता है लदे तेरे जैसा भाई हर किसी भेहन को मिले चल ठीके अब मैं चलती हूँ अरे यार रजा यहां न्यू एडिविशन कौन है पता नहीं यार यह कौन है इस से चल चुटी के बाद में बात करते हैं यार इस से बात क्या करनी इसके साथ थोड़ी बहुत रहें करनी जिसमें की इस से मजा भी आएगा हाँ यार तुन ठीक कहा हमने किसी के साथ रहेंग ने इस बहुत दिनों से यार अब ही तक तो आई नहीं बता नहीं क्या कर लिए लड़की चले द्राइज चलिस किताब को उठाइज वह अभी कहां जा रही है इन जूतियों को सापकर तुम अपने आपको समझते क्या हो अभी मेरे भाई को पता चल गया रहा तो तुम लोगों का क्या होगा पता भी है तुम्हें हर लड़की एक जैसी नहीं होती तुम जो रैगिन हर लड़की के साथ करते हैं न मेरे साथ नहीं चलेगी आई केन अंडरस्टेंड यार यह एतन यार यह क्लास में क्यों नहीं गई है यहां पर बैठी है यार तुम्हें क्या पता आज क्लास प्रेंजिफल ने फिस जमा कराई है इसकी फिस जमा नहीं होगी इसलिए यह बैठी है यार यह अपने भाई यहां किसी घरवाले का इंत्यार कर रही है फिस जमा करवाने के लि करने के लिए मेरा भाई जिंदा है समझे तुम लोग अपने काम से काम रखो तुम कि एलो मैडम नहीं आएगा तुमारा वाई भाई हमसे फ्रेंड़िशिप कर लो हम आपकी जमा कर देंगे कि मेरी बहन को किया कह रहा है चलेट पीछे तु किस से अपनी बहन कह रहा है तुम यह सब मत करो अरे यह इसका विकारी भाई मैंने तो कोई बड़ा आदमी समझा देखो इन बहन भाईयों को पता नहीं कितने दिनों से नाय नहीं है चलेट पीसे चलो वे दीदी तुम तो अपनी पढ़ाई करो यह लोग ऐसे करते हैं लो दीदी पैसे अपनी फीसे मां कर देना मेरे भाई तुम मेरा कितना ख्याल रखता है तो यही रुक मैं अपनी फीस जमा करके बस अभी आई करें अच्छी के टम में कैसे खड़ाए वह इतने अच्छे कब्ले पेंड कर वह विकार याज इतना सजदस्ट के कैस खड़ाए वह यह माले लेकर हाथ में वह तुछ को भाई करा आई क्या मैं जोक सुना रहा है तुछ नहीं है तो क्या है कि अरे यार यह तो इसकी दिदी है यह अपीषर नहीं है होई कि टुम कि दिन बखार करा देख में तीरी अपीषर है और हां मैं तुमारी याददास को बता दूँ कि तो मुझ दिन मुझसे कह रहाय थे कि मेडम हमसे दोस्ती कर लो हम तो मारी फीज़ामा कर देंगे याद आया? अब तुम तीनों बोलो कि मैं तुम्हारी कितनी फीज जमा करूँ और जैसा मैं बोलू जैसा करोगे तुम तीनों? सॉरी मेडम हमसे खलती होगे किसी के होंसले और जज़बाद के साथ नहीं खेलना चाहिए मैडम हम आगे से किसी के साथ ऐसा नहीं करेंगे हैं मैं माप कर दू ठीक है लेकिन हमेजा एक बात याद रखना किसी के हौसले के साथ मत खेलना क्योंकि तुम जैसे लोगों की वज़ा से कुछ लोगों के हौसले तूट कर विखर जाते हैं सुन चोटे अब तू घर जा जब तक मैं धन्राज के बच्चे को अरेस्ट करकर आती हूं उससे अपना बदला लेकर आती हूं ठीक है ठीक है आराम से जाओ अधर अधर आखिसर तलासी लो इसके ऑफिस की और जो कुछ भी निकले बाहर निकालो है है लो मेडम हमारे अभश इसकी क्यों तलासी ले रहे हो किसके कहने पर धन राज यहीं चुप हो जाओ क्योंकि मुझे सब पताया तेरे वारे में कि तु क्या काम करता है और तेरे कितन नहीं मिलेगा, शर्फ खाली हाज जाओगे. ये तो टाइम ही बताएगा धन्राज, कि मैं यहां से खाली हाज जाओगे या तुझे साथ लेकर जाओगे. ओफिसर, डेक कीचेन खोलो. कि अधन्राज, मैंने तुस्से कहा था ना, कि मैं तुझे अपनी साथ ही लेकर जाओगी. ओफिसर, अरेस्ट हीम.